दोस्तों नमस्कार, मैं uttam Patel Bilaspur mushroom lab and training centre से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। बहुत सारे मशरूम ग्रोवर भाइयों का यह कमेंट आया हुआ था कि सर पैरा मशरूम बेड से दूसरी बार फसल कैसे निकालते हैं, तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। तो बिना किसी देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पैरा मशरूम बेड से पहला फसल हमें हफ्ते दिन से लेके पंद्रहवें दिन के बीच में मिल जाता है। कई किसान भाई दस दिन के बाद मशरूम तोड़ते हैं, कई किसान भाई बारह दिन के बाद मशरूम तोड़ते हैं। डिपेंड इस चीज़ पे करता है कि आपके शेड में वातावरण, क्लाइमेट किस प्रकार से है। जितना अच्छा पैरा मशरूम के लिए क्लाइमेट रहेगा उतने अच्छे तरीके से और उतनी जल्दी आपके बेड से मशरूम निकल पाएगा। जैसे कि हमारा बेड है तो ऑलमोस्ट हम लोग सात दिन से लेके बारह दिन के भीतर में पहला फसल तोड़ लेते हैं। अब दूसरे फसल के लिए हमें क्या करना है उसको ध्यान से समझिएगा। उदाहरण के लिए जैसे ये हमारा बेड है, इससे हमने पहला फसल तोड़ लिया, ठीक है। इस बेड को लगभग बारह से पंद्रह दिन हो चुके हैं। अब इसमें अपने आप से दूसरी बार फसल नहीं निकलेगा। कई बार निकल भी जाता है बट क्वांटिटी बहुत ही कम होती है। तो दूसरी बार फसल कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए आपको इस प्रकार से एक छोटा सा स्पेयर खरीद लेना है। यह स्पेयर आपको दो तीन सौ रुपये से किसी भी प्लास्टिक दुकान में आराम से मिल जाता है। अब ध्यान से सुनिए सर, इसमें आपको मिलाना क्या क्या है। आपको जो है एक लीटर पानी के हिसाब से दो ग्राम ब्लीचिंग पाउडर, चार से पाँच ग्राम बिना बुझा वाला चूना पाउडर को इसमें डालना है और इसको मिक्स कर लेना है और एक लीटर आपका घोल तैयार हो जाएगा। एक लीटर पानी लगभग पंद्रह से बीस बेड में आसानी से हो जाता है। तो आपको कैलकुलेशन निकाल लेना है कि आपके यहाँ कितने बेड लगा है, उसके हिसाब से आप घोल तैयार करेंगे। घोल हमेशा ज़्यादा ये तैयार करें, अगर थोड़ा सा बच जाता है तो उसको आप फेंक भी दीजिए, लेकिन कम नहीं पड़ना चाहिए। तो ठीक है, अब हमने समझ लिया कि एक स्पेयर में मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमारा बेड रहेगा जिससे पहला बार मशरूम निकल चुका है, उसमें अच्छे से आपको इसको स्प्रे कर देना है। स्प्रे करने के बाद तीन से चार दिन के लिए जैसा हमने इस वाले बेड को ढक के रखा है उसी प्रकार से आपको पॉलीथीन से दोबारा इसको ढक के रख देना है। तो सात से आठ दिन का समय लगता है जाला फैलने में, लेकिन दूसरे बार में हमें सात से आठ दिन का वेट नहीं करना है। दूसरी बार में केवल दो से तीन दिन या चार दिन में अच्छे से मैसेलियम फैल जाता है। और अच्छे से जब मैसेलियम फैल जाए, फिर आपको सुबह डेढ़ से दो घंटे के लिए और शाम को डेढ़ से दो घंटे के लिए पॉलीथीन को हटाना रहेगा। उसके बाद आप देखेंगे कि हार्डली चार से पाँच दिन में आपको मशरूम के पिन हेड दिखाई देने लगेंगी। और जैसे मशरूम का पिन हेड दिखाई देता है, आप चाहें तो पॉलीथीन को हटा सकते हैं या ऊपर से ढके रहने दे सकते हैं। तो इस प्रकार से दूसरी बार फसल निकालने के लिए हमें ब्लीचिंग पाउडर और चूने पाउडर का उपयोग करना है। चूना पाउडर में सर ध्यान देंगे, खाने वाला चूना होता है उसका उपयोग हमें नहीं करना है, क्योंकि वह ऑलरेडी बुझा हुआ चूना होता है जो कि हमारे किसी काम का नहीं है। मशरूम में जो चूना यूज़ होता है हमेशा बिना बुझा वाला होता है, जो पानी में डालने से पानी को गर्म कर देता है, या दीवार लिपाई पोताई के लिए जो हम यूज करते हैं जो पत्थर टाइप का आता है, चूना पत्थर, लाइम स्टोन जिसको बोला जाता है, उसका उपयोग करेंगे। और ब्लीचिंग पाउडर आसानी से आपको किसी भी मेडिकल शॉप में मिल जाता है। तो दोनों को घोल तैयार करेंगे और घोल तैयार करने के बाद अच्छे से छिड़काव करके इसको ढक देंगे। तो इस प्रकार आपके बेड में आपको दूसरी बार फसल देखने को मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ में आई होगी। अगला वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।